नमाज वाले मामले पर बसपा की आई बड़ी प्रतिक्रिया, राज्यसभा सांसद ने भाजपा को जमकर घेरा। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं national chaupal. जिस तरीके से देश में बीजेपी की सत्ता केंद्र में और तमाम प्रदेशों में बड़े पैमाने पर नजर आ रही है और इसके साथ साथ सांप्रदायिक माहौल जिसमें हिंदू मुस्लिम की खबरें लगातार आए दिन आम हो चुकी है, लेकिन कई ऐसी भी तस्वीरें देश के अंदर में देखी जाती है जिसको लेकर शर्मसार होना पड़ता है। और बता दें कि दिल्ली के इंद्रलोक से ऐसा वीडियो सोशल मीडिया पर बड़े ही जमकर वायरल हो रहा है, जिस वीडियो में बता दें कि तमाम मुस्लिम समाज के जो लोग हैं वो रास्तों पर नमाज अदा करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन ये चीजों को देखने के बाद पुलिसकर्मी की आंखों में तकलीफ हो जाती है।
भाई सस्पेंड थे, देख सकते हो भाई लोग, वर्दी में थे भाई लोग जितने भी है कर रखे थे इसने लात मारा पुलिस वाले ने। लात मार रहा है मुसलमानों को मार रहा है ये इंद्रलोक की
इस बात को पुलिसकर्मी सहन नहीं कर पाता कि मुस्लिम समाज के लोग रास्तों पर नमाज अदा आखिर कैसे कर सकते हैं और अपनी मनुवादी जातिवादी विचारधारा के सोच को लेकर कहे या फिर आखिर जिस भी मंशा को लेकर कहे, वो तमाम मुस्लिम समाज के लोगों को हटाने का काम उस रास्ते से किया जाता है। लेकिन जिस तरीके से तमाम मुस्लिम समाज के लोगों को हटाया जाता है, आप उसकी कल्पना नहीं कर सकते। जहां पर मुस्लिम समाज के लोग कहीं ना कहीं नमाज अदा करते हुए नजर आ रहे थे, वहां पर पुलिसकर्मी उन तमाम मुस्लिम समाज के लोगों को आकर लाते घूसे मारना शुरू कर देता है और लात मारकर कहीं ना कहीं उनको रास्तों से हटाने की कोशिश करता है, जिसका विरोध बड़े पैमाने पर किया जाता है। वीडियो आपके साथ में मैं साझा करना चाहूंगा कि आखिर किस तरीके से इस वीडियो में आप साफ तौर पर देख पाएंगे कि कैसे तमाम मुस्लिम समाज के जो लोग हैं वो रास्तों पर नमाज अदा कर रहे हैं और उनको हटाने के लिए पुलिसकर्मी कहीं ना कहीं उनके ऊपर में लाते बरसाते हुए नजर आ रहे हैं। जब इस पूरे के पूरे मसले का विरोध तमाम मुस्लिम समाज के लोगों के माध्यम से किया जाता है तो एक बवाल निर्माण हो जाता है और ये वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। तो ये जो चीजें मैं आपके साथ में साझा कर रहा हूं कि इसके पहले भी तमाम राजनीतिक पार्टियां रही, कांग्रेस की सरकार रही, लेकिन इसके बावजूद भी देखेंगे तो कांग्रेस की सरकार में भी तमाम मुस्लिम समाज के ऊपर में जो होने वाले अन्याय अत्याचार है ये थमे नहीं। लेकिन रवैया अब कहीं ना कहीं दिल्ली पुलिस का कहे या फिर तमाम देश के अंदर में जो प्रशासन का कहे, वो इस कदर बन चुका है कि सांप्रदायिक माहौल को निर्माण करने का काम जिस तरीके से शासन के जरिए और जिसमें बड़ी भूमिका मीडिया के बताई जा रही है और मीडिया की भूमिका देखी जाती है, इसका असर अब पुलिस कर्मियों पर भी पूरी तरीके से होता हुआ नजर आ रहा है। और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए, इसी चीज से ग्रसित जो पुलिसकर्मी है वो कहीं ना कहीं तमाम मुस्लिम लोगों को नमाज अदा करते हुए यहाँ पर साफ तौर पर नजर आ रहे हैं, उनके ऊपर में लाते बरसा रहे हैं। भले ही ये कहने के सवाल, खड़ा होता है कि ये जो मुस्लिम समाज के लोगों के जरिए रास्तों पर नमाज अदा किया जा रहा है, वो रास्तों पर नमाज अदा करना ये सही नहीं। लेकिन दूसरी बात यह है कि तमाम अगर रोकने का तरीका है वो कुछ और भी हो सकता था। तमाम जो नमाज अदा करने वाले लोग हैं उनको रोकने के बाद में या फिर उनको नमाज अदा करने के पहले ही रोका जा सकता था, या फिर उनके नमाज अदा करने के बाद उनको ये समझाया जा सकता था कि इस तरीके की चीजें रास्तों पर करना ये बिल्कुल भी सही नहीं है, यातायात को इससे तकलीफ हो सकती है और होती है, और ऐसा न करते हुए उनको डिटेन किया जा सकता था, उनको नजरबंद किया जा सकता था, उन पर कार्रवाई हो सकती थी। लेकिन जिस तरीके से रोकने का काम पुलिसकर्मी के माध्यम से किया गया, जिसको लेकर सोशल मीडिया पर तमाम तरीके से लोग अपनी अपनी प्रतिक्रिया लिख रहे हैं। ऐसे में बता दें कि बहुजन समाज पार्टी के राज्यसभा सांसद इंजीनियर RAMJI GAUTAM, इनकी बड़ी प्रतिक्रिया इस पूरे के पूरे मसले पर आई है। वो प्रतिक्रिया आपके साथ में मैं साझा करना चाहता हूँ। इंजीनियर RAMJI GAUTAM, इनका कहना है कि देश संविधान से चलता है, संविधान ने सभी को अपने धर्म को मानने और पूजा अर्चना करने का अधिकार दिया है। अगर कोई समस्या वह आई तो ट्रैफिक को लेकर नमाज से पहले या बाद में रोकने का प्रयास करना चाहिए, लेकिन इस तरह के कृत्य की छूट नहीं दी जा सकती सकती। इसकी जितनी निंदा की जाए कम है। डीपी दिल्ली पुलिस जांच करे। तो देश संविधान से चलने की बात राज्यसभा सांसद इंजीनियर RAMJI GAUTAM इनके माध्यम से की गई है, लेकिन धार्मिक मुद्दों को लेकर और अनेकों प्रकार की चीजों को लेकर जो माहौल बनाने का काम कहने के देश में बीजेपी के जरिए किया जा रहा है। भारत ये धर्मनिरपेक्ष देश है, तमाम धर्मों के जो लोग हैं, तमाम धर्म के लोगों को उनके धर्म को मानने की, अमल में लाने की आजादी है। लेकिन कहने के बीजेपी के जरिए हिंदू और मुस्लिम की जो राजनीति कहने के करते हुए यहाँ पर पूरे देश में नजर आई है, ये राजनीति कहने के बताती है कि जिसका असर आम जनता के साथ साथ अब प्रशासनिक अधिकारियों के ऊपर में भी होता हुआ नजर आ रहा है, पुलिस कर्मियों पर भी होता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी निंदा यहाँ पर राम इनके जरिए की गई है। इतना ही नहीं तो उन्होंने बताया है कि जो ट्रैफिक की समस्या है ये नमाज के कारण अगर हो रही थी तो नमाज करने के पहले या फिर नमाज करने के बाद में जो रोकने का प्रयास किया गया है, ये रोकने का प्रयास सही तरीके से भी हो सकता था। लेकिन जिस आधार पर वीडियो में आप साफ तौर पर देख पा रहे हैं कि जो प्रयास पुलिस के जरिए किया जा रहा है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है, जिसको इस कृत्य को बिल्कुल भी छूट नहीं जा, दी जा सकती है और ये बिल्कुल भी सहन करने लायक नहीं है, जिसकी जितनी निंदा की जाए उतना कम है। और दिल्ली पुलिस इस पूरे के पूरे मसले पर जल्द से जल्द जांच कर कर कहीं ना कहीं सही संज्ञान एक्शन करने का काम करे। तो ये तमाम बातें बहुजन समाज पार्टी के राज्यसभा सांसद इंजीनियर RAMJI GAUTAM इनके माध्यम से की गई है। वीडियो में आप साफ तौर पर देख पा रहे हैं कि किस तरीके से यहाँ पर पुलिसकर्मी आता है और तमाम जो नमाज अदा करने वाले मुस्लिम समाज के लोग हैं उनको लात मारकर रोकने की कोशिश करता है। ये वाकया जो दिल्ली के इंद्रलोक से आ रहा है और सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है, इसको लेकर आपकी क्या राय प्रतिक्रिया है? बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से इस पूरे के पूरे मसले का जो विरोध किया गया है, इसको लेकर आपकी क्या राय है, क्या सोच रख रहे हैं, लिखकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे national chaupal के साथ, मिलते नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।